अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुबशर हुसैन, आप देख रहे हैं Stych studio. आज हम overlap pati gala बनाना सीखेंगे। पट्टी हमने पौना इंच चौड़ी बुकरम की कटिंग करके चिपका ली है कपड़े के ऊपर, जिस भी कपड़े की आपने लगानी हो। और इसकी लंबाई हमने रखी है पट्टी की तिरतालीस इंच। तो इसको बिठा लेंगे। और इसमें जो हमने बुकरम लगाई है वो सीधी नहीं लगाई है, वो आड़ी लगाई है, तो वो आसानी से थोड़ी घूम जाती है। अगर आपका कपड़ा भी आड़ा हो तो अच्छा है, नहीं तो अगर बुकरम तो आपने आड़ी ही लगानी, उससे पट्टी सही घूम जाती है। कपड़ा अगर प्लेन है वो आड़े में तो अगर लगा सकें तो वो लगा दें, क्योंकि उससे आसानी से ये पट्टी घूम जाती है। लेकिन ना हो तो फिर सीधे में भी घूम जाती है, ऐसा कोई मसला नहीं है। अब इसका सेंटर कर लेंगे पट्टी का, सेंटर पे निशान लगा लेंगे। अब इस निशान से ढाई इंच एक तरफ निशान लगाएंगे, ढाई इंच दूसरी तरफ, टोटल हो जाएगा ये पाँच इंच। तो ये जो फैलाव आएगा वो पाँच इंच का आएगा ऊपर से, इस तरह से बीच का फैलाव पाँच इंच का होगा। अब इसको इस तरह बिठा लेंगे। अब इस तरह इसको डबल करके यहाँ से हमने रखना है साढ़े सात इंच। ये दूसरी तरफ से निशान लगा लेंगे। अब इसको हल्का सा शोवर से पानी लगा के इस तरह से पट्टी को शेप दे देना है, घुमा लेना है। अब इसका हमने फ्रंट का पीस लेना है, फ्रंट लेना है। यहाँ पर हमने ढाई इंच का निशान लगाना है। आधा इंच छोड़ देंगे, आधा इंच छोड़ के हमने सोलह इंच पे निशान लगा देना है।
और इस जगह पर हमने बुकरम चिपका लेनी है। ढाई इंच हमने यहाँ से छोड़ा। अब ये पट्टी जो है आधी हमने शर्ट के ऊपर रखनी है और आधी नीचे। यहाँ पर निशान लगा लेंगे। अब पट्टी हमारी चौड़ी है पौना इंच, पौना इंच का आधा होगा तीन सुत, आधे इंच से एक सुत कम, तो उतना निशान लगा लेंगे। पौना इंच चौड़ी पट्टी है हमारी, उसका आधा करके हमने यहाँ पे निशान लगा लेना है तीन सुत का। अब इसके साथ साथ हम ये निशान लगा लेंगे। ये बड़ा एहतियात से अपने रखना होगा पट्टी को। अब ये जो हमने निशान लगाए हैं, निशानों के ऊपर नहीं कटिंग करना, सिर्फ ये कुटका हमने इस तरह लगाना है, बाकी निशानों से हटा के कटिंग करना है हमने। अभी जितना हम इसमें दबाव रख रहे हैं लगाने में पट्टी, उतना ही दबाव देंगे जितना ये हमने दबाव रखा है। इससे ज़्यादा पट्टी में अगर आप दबाव देंगे तो वो कमीज़ खिंच जाएगी। दबाव इतना ही लेंगे पट्टी में लगाने के लिए जितना हमने रखा है। ये देखिए, ये चीज़ बिल्कुल फिक्स बनी है। शोल्डर जोड़ लेंगे। प्रेस लगा के शोल्डर की सिलाइयाँ हमने बिठा लेनी है। ये हल्का सा इसको कटिंग कर देंगे बैक को। उसके बाद फिर हमने वही सेंटर का कुटका लगा लेना है बैक का, शोल्डर बराबर करके। अब ये तो वो बैक की तरफ करके हम बिठा लेंगे। अब जो बैक का शोल्डर है, बैक का सेंटर जो है उस पर निशान लगा लेंगे और ये जो पट्टी का सेंटर है इन दोनों को मिला लेना है हमने। इस तरह से ये सेंटर बैक का और पट्टी का मिला लेना है। और यहीं से सेंटर से ही शुरू करना है लगाना।
अब यहाँ से जो दबाव हमने रखा था उतना ही लेना, दबाव ज़्यादा नहीं लेना आपने। अगर दबाव ज़्यादा ले लेंगे तो मसला हो जाएगा, फिर कमीज़ खींचेगी, अंदर की तरफ आएगी। दबाव उतना ही लेंगे तो अपनी जगह पे रहेगी शर्ट। अब ये देखें, एक तरफ से हमने लगा ली है, दूसरी तरफ से सेंटर से हमने इसको पट्टी को फोल्ड करना है इस तरह से, बिल्कुल इसके बराबर करके उसके ऊपर रखते हुए आएंगे पट्टी को। और ये जितनी हमारी पट्टी लगी है उतनी ही इस तरफ से भी उतनी ही लगनी चाहिए। निशान लगा लेंगे, उस तरफ से पट्टी हमने नाप ली है, जितनी उस तरफ से लगी है इस तरफ से भी उतनी ही लगाएंगे। और ये भी वहीं से शुरू करेंगे, बैक के सेंटर से। तो ये बिल्कुल ही सही तरीका है, इससे आपकी पट्टी बड़ी छोटी नहीं होगी, दोनों तरफ से बराबर आएगी। पट्टी लग गई हमारी दूसर, दूसरी तरफ से भी। तो अब ये ऊपर की सिलाई लगा लेंगे। अब ये जो हमने निशान लगाया है ऊपर वाला साढ़े सात पे जो हमने निशान लगाया था, यहाँ तक सिलाई लेकर नहीं जाएंगे, डेढ़ इंच उस निशान से नीचे सिलाई हम रोक लेंगे। ताकि सर आसानी से आ जाए।
तो वो कटिंग कर लेंगे। अब इस जगह पर हमने जो है हुक और आई लगानी है, हुक और हाई लगाएंगे इस जगह पे। और वीडियो आपको अच्छी लगी करे तो वीडियो को लाइक आप ज़रूर किया करें, COMMENT भी किया करें। दूसरी तरफ से हाई लगा लेंगे। और हो सके तो SUBSCRIBE भी किया करें। अगर आपको कुछ लगता है कि आप कुछ सीख रहे हैं, आपको कुछ फ़ायदा हो रहा है, तो आप लोग SUBSCRIBE भी ज़रूर किया करें। ये हमारी हाई लग गई है, तो यहाँ से अब ये हमारा हुक बंद हो जाएगा हाई के साथ। तो अपना और अपनों का बहुत सारा ख्याल रखें, खुश रहें। अब आपसे मिलेंगे इंशाल्लाह अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।